सब्सक्राइब कीजिए yt guru support channel को और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेट कर लीजिए और पाइए लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि अपने Facebook अकाउंट पर अपना डेट ऑफ बर्थ कैसे चेंज करें। केवल एक मिनट का काम है। अगर आप लोग भी अपने Facebook अकाउंट पर अपना डेट ऑफ बर्थ चेंज करना चाहते हैं तो फिर इस वीडियो को एंड तक देखते रहिए। तो चलिए सीखते हैं। तो दोस्तों अगर आपको अपना Facebook का डेट ऑफ बर्थ चेंज करना है तो सबसे पहले आपको अपना Facebook ऐप ओपन कर लेना है और यहाँ पर आप लोग देख लीजिए कि आपका प्रोफाइल ओपन है या नहीं, जिसका आप लोग डेट ऑफ बर्थ चेंज करना चाहते हैं। अब डेट ऑफ बर्थ चेंज करने के लिए क्या करना है, सबसे कोने में आपको तीन लाइन दिख रहा होगा, तो यहाँ तीन लाइन पर क्लिक कर लीजिए। अब जैसे आप लोग तीन लाइन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको स्क्रॉल करके थोड़ा सा नीचे आ जाना है और यहीं पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा सेटिंग्स एंड प्राइवेसी का। अगर आप में ये ऑप्शन नहीं आ रहा है तो एक बार अपने Facebook ऐप को अपडेट कर लीजिए, क्योंकि Facebook का सारा सेटिंग चेंज हो चुका है। तो यहाँ पर आपको सेटिंग्स एंड प्राइवेसी पर क्लिक करना है। देन उसके बाद यहाँ पर आपको एक और ऑप्शन मिल जाएगा सेटिंग्स का, तो आपको दोबारा से सेटिंग्स वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। अब देखिए यहाँ पर आपके सामने कई सारी सेटिंग्स ओपन हो जाएंगी, सारी सेटिंग एकदम से चेंज हो गई है। अब यहाँ पर सबसे ऊपर आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा अकाउंट सेंटर, तो अब आपको यहीं पर क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप लोग अकाउंट सेंटर पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको नीचे एक ऑप्शन मिलेगा पर्सनल डिटेल्स का, तो आपको इस पर्सनल डिटेल्स वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। अब देखिए यहाँ पर आपके अकाउंट का पर्सनल डिटेल्स शो हो जाएगा, जैसे कि यहाँ पर आपका ईमेल आईडी और फ़ोन नंबर भी दिख जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आपका डेट ऑफ बर्थ भी शो हो जाएगा। तो अगर आपको अपना डेट ऑफ बर्थ चेंज करना है तो यहाँ डेट ऑफ बर्थ पर क्लिक कीजिए। उसके बाद यहाँ पर आपका प्रोफाइल शो हो जाएगा, उसके ऊपर आपका डेट ऑफ बर्थ शो हो जाएगा और बगल में आप देखिए आपको एक एडिट का बटन दिख रहा होगा, तो आपको इस एडिट वाले बटन पर क्लिक करना है। अब जैसे आप लोग एडिट वाले बटन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए आपका डेट ऑफ बर्थ शो हो रहा है और बगल में एक कट का बटन दिख रहा है, तो आपको क्या करना है, इस कट वाले बटन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप लोग कट वाले बटन पर क्लिक करेंगे तो आपका डेट ऑफ बर्थ यहाँ से हट जाएगा। अब आपको एक नया डेट ऑफ बर्थ एंटर करना है, तो यहाँ पर क्लिक कीजिए। जैसे आप लोग डेट ऑफ बर्थ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको कैलेंडर से अब एक नया डेट ऑफ बर्थ चूज़ करना होगा। तो यहाँ पर मैं कोई सा भी एक डेट ऑफ बर्थ डाल देता हूँ। ओके, यहाँ पर मैं इसको ऐसे कर देता हूँ। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, सेट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। देखिए यहाँ पर हमने नया डेट ऑफ बर्थ एंटर कर लिया है। आप लोग अच्छे से देख लीजिएगा कि आपका डेट ऑफ बर्थ सही है या नहीं। उसके बाद यहाँ पर नीचे आपको सेव का एक बटन दिख जाएगा, तो आपको सेव वाले बटन पर क्लिक कर लेना है। अब जैसे आप लोग सेव वाले बटन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपसे एक बार और कंफर्म करने को पूछेगा। अब जैसे ही आप कंफर्म वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, अब देखिए यहाँ पर एक नोटिफिकेशन आ गया है, unable to change your date of birth. यहाँ पर ये बोला है कॉन्टैक्ट अस। इस पर जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए रिक्वेस्ट अ बर्थडे चेंज। अब देखिए Facebook में और भी बहुत सारे ऐप्स में नया नियम आ गया है, आप बार बार डेट ऑफ बर्थ चेंज नहीं कर सकते। तो इसके लिए आपको एक वैलिड आईडी प्रोवाइड कराना होगा यहाँ पर, एंड उसके बाद यहाँ पर आपको अपना डेट ऑफ बर्थ डालना होगा और रीज़न सेलेक्ट करना होगा कि आप क्यों अपना डेट ऑफ बर्थ चेंज करना चाहते हैं। ओके, उसके बाद यहाँ पर आपको चूज़ फाइल पर क्लिक करके एक डॉक्यूमेंट अपलोड करना होगा, वैलिड आईडी कोई गवर्नमेंट वाली, जिसमें आपका डेट ऑफ बर्थ मेंशन हो। उसके बाद यहाँ पर आपको सेंड पे क्लिक कर देना है और वो जो आप डॉक्यूमेंट सबमिट करेंगे वो 30 दिन के बाद Facebook अपने डेटा से डिलीट कर देगा। लेकिन उसको कंफर्म करने के लिए एक वैलिड आईडी चाहिए, आपका डेट ऑफ बर्थ सही है या नहीं, इसके लिए आपको एक वैलिड आईडी देना पड़ेगा। इससे पहले क्या होता था कि डेट ऑफ बर्थ आप आसानी से चेंज कर सकते थे, आपको कोई भी डॉक्यूमेंट नहीं देना पड़ता था। बट अभी के टाइम पर काफ़ी सारे जैसे फ्रॉड्स होने लगे हैं, तो इस वजह से यहाँ पर वेरीफाई करना ज़रूरी हो गया है। काफ़ी सारे लोग फेक न्यूज़ वगैरह भी फैलाते हैं। तो यहाँ पर अगर आपको डेट ऑफ बर्थ चेंज करना है तो एक वैलिड आईडी दे दीजिए, यहाँ पर अपलोड कर दीजिए, फिर यहाँ पर आपको सेंड कर देना है। जैसे आप अपना वैलिड आईडी सबमिट कर देंगे तो यहाँ पर आपने जो डेट ऑफ बर्थ डाला होगा, अगर वही डेट ऑफ बर्थ आपके डॉक्यूमेंट में भी होगा तो आसानी से आपका डेट ऑफ बर्थ चेंज हो जाएगा। तो अभी नया नियम आ गया है। तो इस तरीके से आप लोग Facebook में डेट ऑफ बर्थ चेंज कर सकते हैं। हो सकता है आप जब अपना डेट ऑफ बर्थ चेंज करें तो यहाँ पर कोई रिक्वेस्ट या फिर कोई वैलिड आईडी जमा करने का ऑप्शन ना आ रहा हो, आपका डेट ऑफ बर्थ तुरंत से चेंज हो जाए। लेकिन अगर नहीं चेंज हो रहा तो यहाँ पर आपको वैलिड आईडी देना पड़ेगा। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अगर आपका कोई भी डाउट है तो कमेंट बॉक्स में जरूर से पूछ लीजिएगा।